क्या आपने कभी सोचा है कि कोई इंसान जहरीला भी हो सकता है? जी हाँ, लंदन के रहने वाले Steve Ludwin सांपों से भी ज़्यादा जहरीले हैं। ऐसा कहा जाता है कि इन्हें अगर सांप काट ले तो सांप मर जाएगा, लेकिन स्टीव को कुछ नहीं होगा। स्टीव कोबरा के जहर को बड़ी आसानी से झेल जाते हैं। स्टीव में ये गुण बचपन से नहीं आया है, बल्कि इन्होंने इस क्षमता को खुद ही अपने शरीर में पैदा किया है। पिछले तीस सालों से स्टीव ये जहरीले और जानलेवा खेल खेलते आ रहे हैं। स्टीव ने इन तीस सालों में न जाने कितने सांपों के जहर को इंजेक्शन के रूप में अपनी बॉडी में इंजेक्ट किया है, लेकिन स्टीव पर इसका कोई असर नहीं होता। अब ये जहर लेने के आदी हो चुके हैं। एक्चुअली शुरुआत में सबसे पहले Steve Ludwin ने बेहद जहरीले ग्रीन ट्री वाइपर के जहर को अपनी बॉडी में इंजेक्ट किया था, तो उन्हें आईसीयू में जाना पड़ा था। जी हाँ, वो आईसीयू में पहुंच गए थे, पर इनकी किस्मत इतनी अच्छी थी कि ये बच गए। इसके बाद तो इनका ये सिलसिला कभी रुका ही नहीं। इनका हौसला टूटने की बजाय बढ़ता गया और ऐसा करने के बाद इनकी प्रतिरोधी तंत्र बहुत स्ट्रांग हो गई है। इन्हें पिछले पंद्रह सालों में सर्दी तक नहीं हुई है। वैज्ञानिकों ने भी इन पर रिसर्च करना शुरू कर दिया है। उन्हें ये उम्मीद है कि इनकी मदद से सांप के जहर से बचने के लिए एंटीवेनम तैयार किया जा सकता है। तो ये हैं हमारे Steve Ludwin, बेहद जहरीले और ख़तरनाक इंसान।